ये हम क्या जाने जाना है कहाँ, ये हम क्या जाने, ये जाना है कहाँ।
ऑलराइट, हेलो एवरीवन, कैसे सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग सेफ होंगे। एंड आज हम एक नई शुरुआत करने वाले हैं नए चैप्टर की, जिसका नाम है magnetic effects of electric current. तो बेसिकली ये जो हमारा चैप्टर है जिसको हम लोग चुंबकीय प्रभाव के नाम से भी जान रहे होते हैं, है कि नहीं? ग्रेट। तो हम लोग बिना टाइम वेस्ट करे पहले समझ लेते हैं क्या क्या पढ़ने वाले हैं। मैंने कहा मैग्नेटिक इफेक्ट क्या होता है ये पढ़ेंगे, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स क्या होती है, दूसरा पॉइंट ये पढ़ेंगे। उसके बाद में हम लोग पढ़ रहे होंगे हमारा थंब रूल, ठीक है। उसके बाद में फिर हम लोग पढ़ रहे होंगे कि हमारा लॉरेंस फोर्स क्या होता है। उसके बाद में फिर पढ़ रहे होंगे इलेक्ट्रिक मोटर क्या होता है, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल, और हमारा चैप्टर जो है वो समाप्त कर रहे होंगे, है कि नहीं? अरे क्या बात है, great, that's amazing. Okay, start करते हैं। What is magnetic effect? अच्छा, great, amazing. When current flows it produces a magnetic field. मैंने कहा भैया इसका इससे क्या संबंध है, तुम्हें आगे पता चलेगा। ये क्या लिखा हुआ है पहले ये समझ लेते हैं। When current flows it produces a magnetic field. तो जो ओरेस्टेड भाई साहब थे, ठीक है, जो ओरेस्टेड था साहब थे, ठीक है, क्या हुआ एक बार कि एक करंट के थ्रू, बेसिकली ऐसी चीज़ें ना जनरली एक्सपेरिमेंट करते करते गलती से हो जाती हैं एंड फिर वो एक इतनी इंपॉर्टेंट छाप छोड़ जाती है फिजिक्स के वर्ल्ड में कि पूछो मत, है कि नहीं? क्या हुआ कि एक बेसिकली देखो करेक्ट स्टोरी तो किसी को पता होती नहीं है, लेकिन हमको फिनोमेना से मतलब है, है कि नहीं? ग्रेट। तो एक कंडक्टर से करंट पास हो रहा था, ठीक है, पास में रखी हुई थी एक needle, simple as simple as that, मैं तुमको सरल भाषा में समझाता हूँ, ठीक है। एक कंडक्टर से करंट पास हो रहा था, ये कंडक्टर है हमारा, उसके थ्रू करंट पास हो रहा था, पास में रखा था एक कंपास, ठीक है, पास में रखा था एक कंपास। अब मजे की बात यह है कि हमको पता है अगर कोई मैग्नेटिक फील्ड होती है तब हमारा कंपास जो है वो डिफ्लेक्ट करता है, इसलिए तो हम उस कंपास को यूज करते हैं, है कि नहीं? लेकिन जब ये कंपास इस करंट कैरिंग कंडक्टर के आसपास पड़ा हुआ था, ठीक है, और जैसे ही, ठीक है, जैसे ही इस करंट कैरिंग इस कंडक्टर में से करंट फ्लो हुआ, क्या हुआ मेरी जान, क्या हुआ कि यहां पर, ठीक है, जो हमारी निडल थी वो हो गई डिफ्लेक्ट, ठीक है, it deflected, है कि नहीं, the needle deflected. अरे क्या बात है। तब ओरेस्टेड भाई साहब ने सोचा, मैंने कहा यार ये तो मैग्नेटिक फील्ड के केस में होता है, आसपास तो कोई है नहीं और यहाँ पर सिर्फ करंट फ्लो हो रहा था। तब समझ में आया कि when current flows it produces a magnetic field. कैसे पता चला? क्योंकि ये निडल जो है वो डिफ्लेक्ट हो गई, उससे हमें पता चला। ऑल राइट, तो अब हम बात करने वाले हैं मैग्नेट, ठीक है, मैग्नेट और उसकी कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में। ओके ग्रेट, क्या बात है, अमेजिंग। ये है हमारा मैग्नेट, ये है नॉर्थ पोल, ये है साउथ पोल, ये है दूसरा मैग्नेट, ये भी है नॉर्थ पोल, ये भी है साउथ पोल, ठीक है। हमें बचपन से एक चीज़ अच्छे से पता है कि अगर दो लाइक पोल्स पास में है, यानी कि नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल, ये दोनों पोल्स कैसे हैं? दोनों लाइक पोल्स हैं, एक जैसे पोल्स हैं, तो इन दोनों मैग्नेट के बीच में क्या होगा? रिपल्शन होगा। क्या होगा? रिपल्शन होगा। ये दोनों दूर भागना चाहेंगे। सिमिलरली सिमिलरली अगर अगर साउथ पोल और साउथ पोल, ठीक है, साउथ पोल और साउथ पोल दोनों पास पास आ जाते हैं तो क्या होगा? तो बेसिकली होने वाला है इस केस में भी रिपल्शन, इस केस में भी होने वाला है रिपल्शन। क्यों? क्योंकि साउथ पोल और साउथ पोल दोनों एक जैसे पोल्स हैं, दोनों लाइक पोल्स हैं। यहां पर भी नॉर्थ पोल और नॉर्थ पोल जो दोनों एक जैसे पोल्स हैं, लाइक पोल्स हैं। लेकिन अगर लेकिन अगर एक नॉर्थ पोल है ना, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल पास पास आ जाते हैं तो उस केस में क्या होने वाला है, उस केस में होने वाला है अट्रैक्शन। क्या होने वाला है उस केस में? मैंने कहा उस केस में होने वाला है अट्रैक्शन। ओहो भैया क्या बात है, ठीक है। तो हमें क्या समझना है, like poles repel each other, like मतलब एक जैसे समान, ठीक है, और unlike poles attract each other, यानी कि अलग अलग, नॉर्थ साउथ अट्रैक्ट करेंगे, नॉर्थ नॉर्थ रिपेल करेंगे, साउथ साउथ रिपेल करेंगे, क्या बात है, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि a freely suspended magnet always points towards the north and south direction. Basically अगर तुम एक मैग्नेट को डोरी वोरी से बांधते हो, ठीक है, और उसको ऐसा फ्रीली सस्पेंड कर दोगे, ठीक है, उसको ऐसा फ्रीली सस्पेंड कर दोगे, तो वो अपने आप को नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अरेंज कर लेगा। सिर्फ इतना लिखा हुआ है इस पॉइंट के अंदर। क्या इसमें कुछ रॉकेट साइंस है? भैया नहीं है। मैंने कहा आगे बढ़े, अरे ग्रेट, क्या बात है, ओहो भैया क्या बात है। अब हम बात करने वाले हैं व्हाट इज मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। हमने बात कर ली मैग्नेट क्या होता है, अच्छा, उसके बाद में, ठीक है, उसके बाद में हमने क्या किया, हमने बात की कि भाई साहब लाइक पोल क्या होते हैं, अनलाइक पोल्स क्या होते हैं, कैसे रिपेल करते हैं, कैसे अट्रैक्ट करते हैं। अब हम मैग्नेटिक फील्ड की बात कर रहे होंगे। अच्छा भैया यार स्कूल में फील्ड होती है, ये मैग्नेटिक फील्ड क्या है अभी हम समझेंगे, ठीक है, अभी आप समझेंगे। अच्छा ग्रेट, क्या होती है magnetic field? The area around a magnet where magnetic force is experienced is called a magnetic field. अच्छा ग्रेट, हमें एक चीज़ पता है यार कि, अ, मूवीज़ में कैसा होता है, एक डॉन होता है, ठीक है, एक भाई होता है और उसका एक इलाका होता है, ठीक है, उस इलाके के अंदर उसकी पावर चल रही होती है, उसकी, उसका, उसकी फोर्स चल रही होती है, ठीक है, उसका फोर्स चलता है उस एरिया के अंदर, मतलब जो भी होगा, ठीक है, लोगों पर ऐसा होता है ना कि लोगों पर दबाव रहता है, प्रेशर रहता है, फोर्स रहता है उस एक अकेले इंसान व्यक्ति के कारण, उस डॉन के कारण, है कि नहीं? ग्रेट। हमारा मैग्नेट भी भाई से कम नहीं है। मैग्नेट जो होता है इसके अराउंड भी, ध्यान से मेरी बात को सुनना, एक मैग्नेट जो होता है ना, एक मैग्नेट जो होता है इसके अराउंड भी एक ऐसा एरिया होता है जिसके अंदर इस मैग्नेट का जो प्रभाव है, जो इफेक्ट है, वो फील हो सकता है। और एक इतनी बेसिक चीज़ है, तुम सोचो, तुम सोचो मान लो ये मैग्नेट है, ठीक है, हमें एक चीज़ बहुत ही अच्छी तरीके से पता है कि हम मैग्नेट के जब कोई चीज़ इतनी दूर रखेंगे तो क्या वो अट्रैक्ट करेगी? Depends on the power of the magnet. लेकिन जो जनरली हमारी लाइफ के अंदर हम मैग्नेट्स देखते हैं, खिलौने वाले हो गए या फिर जो हम मार्केट से लेकर आते हैं, उनकी पावर इतनी ज़्यादा होती नहीं, मतलब उनकी मैग्नेटिक फील्ड इतनी दूर तक नहीं होती। तो सोचो अगर कोई मैग्नेटिक ऑब्जेक्ट यहाँ पर है जो कि मैग्नेट से अट्रैक्ट हो सकता है और मैग्नेट यहाँ पर है, इस केस में कोई अट्रैक्शन रिपल्शन हो रहा है? नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड जो है इस मैग्नेट की, ठीक है, वो इतनी बड़ी नहीं है। और अगर इसको और आसानी से समझना हो तो ये जो ऑब्जेक्ट है अभी तक इसकी मैग्नेटिक फील्ड में एंटर नहीं किया है, ठीक है, ये जो ऑब्जेक्ट है इसकी मैग्नेटिक फील्ड में अभी तक एंटर नहीं किया। मैं पास लाया, पास लाया, पास लाया, पास लाया, एक पॉइंट ऐसा था जब मुझे फील हुआ कि हाँ ये ऑब्जेक्ट इस मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट इस मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, तब मुझे समझ जाना है कि अब ये जो ऑब्जेक्ट है इस मैग्नेट के मैग्नेटिक फील्ड में एंटर कर गया है। क्या ये फील हम समझ पा रहे हैं? अरे क्या बात है, ठीक है। तो ऐसा एरिया अराउंड अ मैग्नेट, इसको इधर रख लेते हैं, ऐसा एरिया अराउंड अ मैग्नेट, ठीक है, in which its, its force can be experienced is called magnetic field. क्या बात है, अमेजिंग भैया। अच्छा।
आगे बढ़ते हैं। इस मैग्नेटिक फील्ड विजिबल? क्या तुमने कभी मैग्नेट के अराउंड ऐसी मैग्नेटिक फील्ड्स को अंदर बाहर अंदर बाहर अंदर बाहर जाते हुए देखा है? नहीं देखा, मैंने भी नहीं देखा, ठीक है। तो इसका सवाल, इसका जो जवाब है वो कैसे हम देने वाले हैं? Magnetic field lines are not visible. How to know more about them, उनको, उनके बारे में और कैसे जाना है, मैग्नेटिक फील्ड के बारे में और कैसे जाना है? मैंने कहा हम जानने वाले हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स से, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स जो होती है इनके थ्रू हम मैग्नेटिक फील्ड के बारे में और जान रहे होंगे, है कि नहीं? Great. Magnetic field lines, basically magnetic field lines क्या होती है? Magnetic field is represented by magnetic field lines. तो बेसिकली जो मैग्नेटिक फील्ड होती है उस मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए, देखो मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, नॉट विजिबल, ठीक है। अब अगर हमको वो चीज़ पढ़नी है, समझनी है, तो उसको पेपर पे डिपिक्ट करना पड़ेगा, पेपर पे नोट डाउन करना पड़ेगा, और पेपर पे जब हम कोई चीज़ नोट डाउन करते हैं तो उसका कुछ ना कुछ हमको एक रिप्रेजेंटेशन बनाना होता है, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड को हम कैसे रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं? इन मैग्नेटिक फील्ड्स के थ्रू, ठीक है, इन मैग्नेटिक फील्ड्स के थ्रू। अच्छा, ये तो पहला पॉइंट हो गया। दूसरा, दूसरा जो सीन है वो कुछ ऐसा है, the imaginary lines of magnetic field around a magnet are called field line और फील्ड लाइन ऑफ मैग्नेट। पहली बात तो मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस काम आती हैं, और दूसरी ये लाइंस जो होती है वो इमेजिनरी लाइंस होती हैं, ये लाइंस हमको नहीं दिख रही होती, ठीक है, ये लाइंस जो होती है हम नहीं देख सकते हैं। क्या ये फील हम समझ पा रहे हैं? अरे क्या बात है, ओहो क्या बात है भैया, अच्छा अमेजिंग, ग्रेट, ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की कुछ और प्रॉपर्टीज के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, है कि नहीं? ग्रेट, अमेजिंग। तो मैं थोड़े से बाल ठीक कर लूँ, कर लिए मैंने ठीक बाल, चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अभी हम बात करने वाले हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टीज को लेकर, ठीक है, ग्रेट, अमेजिंग। सबसे पहला जो पॉइंट है वो है they don't intersect each other. मैंने कहा इसको हम सेकंड पॉइंट मानते हैं, पहला पॉइंट हम नीचे वाला मानते हैं, ठीक है। द तुम एग्जाम में कोई भी पॉइंट पहले लिखो, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन मैं बस तुम्हें समझाने के लिए ये चीज़ पहले एक्सप्लेन कर रहा हूँ। The magnetic field lines are from north pole to south pole outside the magnet and from south pole to north pole inside the magnet. देखो जरा एक चीज़, देखो जरा एक चीज़, ये है मेरा मैग्नेट, ठीक है, ये है मेरा मैग्नेट, ओके, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। मैग्नेट के बाहर, ठीक है, मैग्नेट के बाहर जो मेरी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है वो नॉर्थ टू साउथ ट्रैवल करती है, कुछ इस प्रकार। देखो मेरा एरो, ये नॉर्थ से निकला, नॉर्थ से निकला, नॉर्थ से निकला, है कि नहीं, नॉर्थ टू साउथ ट्रैवल कर रही होती है। देखो जरा, north to north to north to south travel कर रही होती है। क्या ये वाइब हम समझ पा रहे हैं? अरे क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट, है कि नहीं। लेकिन जब ये फील्ड लाइन जो है ये पूरी तो होगी ना, तो मैग्नेट के अंदर जैसी ये एंटर करती है, ठीक है, मैग्नेट के अंदर जैसी ये एंटर करती है, ओके, जैसी ये मैग्नेट के अंदर एंटर करती है, ये साउथ से नॉर्थ ट्रैवल करती है। बहुत ही बेसिक है भाई। मैग्नेट के बाहर देखो, कोई चीज़ को अगर कंप्लीट होना है, देखो मान लो यहाँ से हमने शुरुआत की, यहाँ से इस पॉइंट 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 तक आए, ठीक है। अब इस पॉइंट, इस पॉइंट टू से पॉइंट वन पे जाने के लिए हमको यहाँ पर आना पड़ेगा कि नहीं आना पड़ेगा, है कि नहीं। तो पहले तो हम ऐसे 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 जा रहे थे, लेकिन अब हम ऐसे जा रहे होंगे, है ना। तो पहले हम इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, इस पॉइंट वन से पॉइंट टू तक जो है वो इस तरीके से जा रहे थे। खैर बहुत कॉम्प्लिकेट हो जाएगा, छोड़ो, इतना समझो बस कि outside the magnet, outside the magnet north to south और inside the magnet south to north. ये हमारा पहला पॉइंट समाप्त। क्या बात है भैया। अब आप दूसरा भी समझा दो जिसको आपने पहला बना दिया। मैंने बोला यार they don't intersect each other. सोचो जरा, सोचो जरा, ये मेरी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है, ठीक है, ये मेरी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है, कुछ इस तरीके से बाहर निकल रही है, है कि नहीं, कुछ इस तरीके से बाहर निकल रही है। ग्रेट। मान लो अगर ये इंटरसेक्ट कर जाती कुछ इस तरीके से, है ना, ये इंटरसेक्ट कर गई, ठीक है, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर गई, है कि नहीं। अब अगर मैं, हमको पता है कि हमारा जो कंपास है वो हमारी मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन को बताने में काम आता है, ठीक है। हमने क्या बात की थी कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है वो बेसिकली एक तरीके से मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करती है, है कि नहीं। ग्रेट। तो अगर मैं इस पॉइंट पे, अगर मैं इस पॉइंट पे कंपास को लाकर रख दूं, ठीक है, अगर मैं इस पॉइंट पे एक कंपास को लाकर रख दूं तो क्या होगा, वो कंपास बेसिकली क्या करता है, कंपास जो है वो हमें मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बताने में काम आता है, है कि नहीं। ग्रेट। लेकिन जब मैं इस पॉइंट पर, जिसको मैंने ब्लैक से मार्क किया है, इस पॉइंट पर अगर मैं कंपास रख दूंगा तो क्या कंपास एक ही जगह पर, एक ही पॉइंट पर दो दो डायरेक्शन में पॉइंट आउट कर सकता है क्या? लेकिन यहां पर तो ऐसा हो रहा है, यहां पर तो ऐसा हो रहा है भाई, एक डायरेक्शन जो है वो इस यहां पर है, ये वाला, ये वाला, और दूसरा डायरेक्शन जो है वो ये वाला है, है ना, ये वाला है। देखो जरा, देखो जरा, इस पॉइंट पे जिसको अभी मैंने ब्लू से मार्क कर दिया है, इस पॉइंट पे अगर मैं कंपास रखता हूं तो वो एक टाइम पे किसी एक ही डायरेक्शन में पॉइंट आउट कर सकता है, दो डायरेक्शन में तो पॉइंट आउट नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पर तो इसका उल्टा हो रहा है भाई, यहाँ पर इधर भी पॉइंट आउट करना पड़ेगा और इधर भी पॉइंट आउट करना पड़ेगा, जो कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इसलिए जो हमारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है वो इंटरसेक्ट नहीं कर रही होती है, ठीक है, वो इंटरसेक्ट नहीं कर रही होती। क्या ये फील हम समझ पा रहे हैं? ओहो क्या बात है। अभी हम बात करने वाले होंगे magnetic field due to a straight current carrying conductor. अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी, किसकी बात की थी कि यार एक करंट कैरिंग कंडक्टर अगर होता है, ठीक है, अगर एक करंट कैरिंग कंडक्टर होता है तो बेसिकली क्या होता है, तो बेसिकली क्या होता है, कुछ ऐसा सीन हो रहा होता है, कुछ ऐसा सीन हो रहा होता है कि यार जो मैग्नेटिक फील्ड होती है ना, ठीक है, वो उसके अराउंड प्रोड्यूस होती है। तो यहाँ पर एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर की बात कर रहे हैं, करंट कैरिंग कंडक्टर तो है ना, ठीक है, तो यहाँ पर एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर की बात कर रहे हैं। अब सीधी सी बात है, जाहिर सी बात है कि उसके आसपास भी एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, ठीक है। वो किस फॉर्म में प्रोड्यूस होती है, वो प्रोड्यूस होती है कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्म में, ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में, ठीक है। अरे क्या बात है, अरे क्या बात है। अब जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे थे कि यार जो अरेंजमेंट है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का वो जिस प्रकार है, तो यहाँ पर कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में होता है। लेकिन एक और सवाल आ रहा होगा, भैया ये जो डायरेक्शन है इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का, ठीक है, ये क्लॉकवाइज होगा या एंटी क्लॉकवाइज होगा? ये सवाल हमारे दिमाग में आएगा ना, ये सवाल हमारे दिमाग में आएगा, है कि नहीं? ग्रेट। तो इस सवाल को सुलझाने के लिए हमारे पास में एक रूल होता है, ठीक है। इस सवाल को सुलझाने के लिए हमारे पास एक रूल होता है, उसे हम कह रहे होते हैं राइट हैंड थंब रूल, ठीक है, उसे हम कह रहे होते हैं राइट हैंड थंब रूल, है कि नहीं? अमेजिंग, क्या बात है। अब सोचो जरा, सोचो जरा, इमेजिन करो कि, अ, आप करंट कैरिंग कंडक्टर को अपने हाथ में ऐसे होल्ड कर रहे हो। होल्ड करना ऐसा बहुत हानिकारक है, ऐसा हम नहीं कर रहे होते, बस आपके एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। अच्छा ग्रेट, ये आपका स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है। Now point out your thumb in the direction of the current, ठीक है। मान लो कि करंट अपवर्ड फ्लो हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, will point out the direction, point out the thumb in the direction of current. Upward flow हो रहा है, है कि नहीं, अपवर्ड फ्लो हो रहा है। Okay, now the curl of fingers, the curl of your fingers gives you the direction of magnetic field lines. I am repeating this once again. ये मेरा करंट कैरिंग कंडक्टर है, this is my straight current carrying conductor. मैंने इसको ऐसा होल्ड किया, ठीक है। Now I will point out my thumb in the direction of current. मान लो करंट अपवर्ड है, ऊपर की साइड जा रहा है, ठीक है, तो मैंने ऊपर के डायरेक्शन में पॉइंट आउट किया, है कि नहीं? Great. The curl of my fingers, the curl of my fingers gives me the direction of magnetic field lines. अगर करंट ऊपर की साइड है तो जो थंब है वो ऊपर की साइड जाएगा, है कि नहीं? ग्रेट। अच्छा, तो कर्ल कैसा है, कर्ल कैसा है, कर्ल है हमारा एंटी क्लॉकवाइज, है कि नहीं? कर्ल है हमारा एंटी क्लॉकवाइज। तो डायरेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन कैसी है, एंटी क्लॉकवाइज। अब जरा सोचो, अब जरा सोचो कि जो करंट है वो डाउनवर्ड फ्लो कर रहा है, कुछ इस तरीके से, है ना, डाउनवर्ड फ्लो कर रहा है। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि जो हमारा थंब का जो डायरेक्शन है वो डाउनवर्ड होगा। ये देखो, थंब का जो डायरेक्शन है वो डाउनवर्ड होगा। इस केस में हमारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी है, इस केस में हमारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी है, वो है क्लॉकवाइज, ठीक है, वो है क्लॉकवाइज। तो हमने क्या किया, कुछ भी नहीं किया है, हमने कुछ भी नहीं किया है, हमने बस एक सिंपल सा रूल फॉलो किया है जिसे हम कह रहे होते हैं राइट हैंड थंब रूल, ठीक है। ये क्यों यूज कर रहे होते हैं, ताकि एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर जो है, ठीक है, उसके अराउंड की जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई है उसका हम डायरेक्शन बता सकें, ठीक है। हमने कुछ नहीं किया, हमारा जो राइट हैंड है वो यूटिलाइज किया। ओके ग्रेट, अमेजिंग। अब हमें क्या करना है, आ, जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है उस डायरेक्शन में अपना थंब पॉइंट आउट करो। अगर अपवर्ड हो रहा है तो अपवर्ड, अगर डाउनवर्ड हो रहा है तो डाउनवर्ड, ठीक है, ग्रेट, अमेजिंग। और अपने फिंगर के कर्ल को नोटिस करो, तुम समझ जाओगे कि क्लॉकवाइज है एंटी क्लॉकवाइज है, ठीक है। अरे क्या बात है। If the direction of current changes the direction of magnetic field also changes. ये चीज हमने नोटिस की कि अगर हमारा करंट जो है वो अपवर्ड जा रहा था, अगर हमारा जो करंट है वो अपवर्ड जा रहा था, उस केस में मैं देख सकता हूँ, उस केस में भी देख सकता हूँ कि मेरा जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन था वो एंटी क्लॉकवाइज था।
है ना, वो एंटी क्लॉकवाइज था। लेकिन अगर मेरा जो करंट है वो डाउनवर्ड जा रहा था, अगर मेरा करंट जो है वो नीचे के डायरेक्शन में फ्लो हो रहा था, तो मेरी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की जो डायरेक्शन थी वो थी clockwise. Okay great. If the amount of current flowing increases the strength of magnetic field increases. सोचो जरा यार, अगर जो उस इस कंडक्टर में से है ना, इस कंडक्टर में से जो करंट फ्लो हो रहा है उसकी मात्रा अगर हमने बढ़ा दी तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड अराउंड जो प्रोड्यूस हो रही है, क्या इसकी स्ट्रेंथ नहीं बढ़ जाएगी? जाहिर सी बात है। क्यों? क्योंकि वो जो मैग्नेटिक फील्ड है वो पूरी की पूरी डिपेंड ही करंट पे कर रही है, वो पूरी की पूरी डिपेंड ही करंट पे कर रही है। जब करंट फ्लो हुआ तब उसके अराउंड एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई, ठीक है, ग्रेट, तो प्रोड्यूस हो गई। अब अगर हमने करंट बढ़ाना चालू कर दिया तो मैग्नेटिक फील्ड की जो स्ट्रेंथ है, जो ताकत है, वो भी बढ़ना चालू हो जाएगी। ओहो भैया क्या बात है, अमेजिंग, ऑलराइट। अब इसी तरीके से यार, इसी तरीके से हम लोग एक सर्कुलर लूप के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड की बात करते हैं, ठीक है। इस ही तरीके से हम लोग एक सर्कुलर लूप के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड की बात कर रहे होते हैं। कैसे, देखो जरा, हमने स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर के केस में क्या बात की, अपवर्ड है, अपवर्ड है तो क्या बात है, अपवर्ड है तो एंटी क्लॉकवाइज है कि नहीं, अपवर्ड है तो एंटी क्लॉकवाइज, और अगर डाउनवर्ड है तो क्लॉकवाइज। ग्रेट, अमेजिंग, ग्रेट। अब हम बात करने वाले हैं एक सर्कुलर लूप की है, हम अब बात करने वाले हैं एक सर्कुलर लूप की। मैंने कहा सर्कुलर लूप में भी तुम्हें कुछ नहीं करना है, सर्कुलर लूप में भी बस तुम्हें राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करना है, ठीक है, राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करना है। मैंने कहा देखो इस वाले एरिया को ध्यान से देखना जिसको अभी मैं मार्क करने वाला हूँ, ठीक है, इस वाले एरिया को ध्यान से देखना, देखो ज़रा ध्यान से, देखो ज़रा ध्यान से, है ना। ये जो सर्कल है, मैं ये जो हमारा पूरा सर्कुलर लूप है, मैं इसको एक बार यहाँ पर वापस से ड्रॉ कर देता हूँ, कुछ इस तरीके से है, ठीक है, कुछ इस तरीके से है, है कि नहीं, ग्रेट। करंट कुछ जो है, करंट हमारा क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है, है ना, करंट जो है हमारा क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है, है कि नहीं। अच्छा ग्रेट। अब तुम यार यहाँ पे जरा देखो, यहाँ पे जरा नोटिस करो, अगर तुम यहाँ पर ये राइट हैंड थंब रूल इस्तेमाल करते हो तो क्या होगा, करंट कैसे डायरेक्शन में, ऊपर की डायरेक्शन में, है कि नहीं, है कि नहीं, ग्रेट। तो कर्ल कैसा होगा, फिंगर का कर्ल कैसा होगा, एंटी क्लॉकवाइज होगा, है कि नहीं, एंटी क्लॉकवाइज होगा। यानी कि इसके अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसी प्रोड्यूस हो रही हैं वो कैसी है, वो कैसी है, वो है हमारी, वो है हमारी एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, वो है एंटी क्लॉकवाइज, है ना, वो है एंटी क्लॉकवाइज। क्या ये फील हम समझ पा रहे हैं? ग्रेट। मान लो कि तुम्हें यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर इस पॉइंट पर बतानी है, इस पॉइंट पर देख लो तुम, कुछ मत करो, अपना जो थंब है उसको ऐसा रखो, है ना, थंब है उसको ऐसा रखो। अब तुम देखोगे कि ये ऐसे निकल रही है बाहर, मतलब, मतलब सोचो तुम इमेजिन करो ये सर्कुलर लूप ऐसा थ्री डी है ना, यहाँ पर हवा में है, सर्कुलर लूप ऐसा हवा में थ्री डी है, है कि नहीं, ग्रेट। अब मैं अगर ये, ये अगर मैं इस पॉप फिल्टर को फाड़ सकता तो मैं फाड़ देता, लेकिन तुम इमेजिन करो कैसा सर्कुलर लूप है, ठीक है, और यहाँ पर है ना, यहाँ पर तुमने इस डायरेक्शन में पॉइंट आउट किया। मान लो तुम्हारे हाथ में एक बैंगल है, ठीक है, एक बैंगल है, ओके ग्रेट। तो अगर तुमने उस बैंगल को इस तरीके से पकड़ रखा है कि उसका जो टॉप है वो यहाँ पर कहीं तो भी अटैच हो रहा है, तो क्या हमारी फिंगर्स अंदर जा सकती है, है कि नहीं, अंदर जा सकती है। इसका मतलब हमारा जो जो हमारे फिंगर्स का जो कर्ल है वो कुछ इस तरीके से है, है कि नहीं, वो कुछ इस तरीके से है। अच्छा ग्रेट, तो वो हम यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखो वो हम यहाँ पर देख सकते हैं। अब मान लो तुम यहाँ पर आ गए, देखो मैं रेड से मार्क करता हूँ, यहाँ पर आ गए, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो करंट कौन सी डायरेक्शन में पॉइंट आउट कर रहा है, नीचे की डायरेक्शन में, तो फ्लो कैसा होगा, क्लॉकवाइज होगा, है कि नहीं, फ्लो कैसा होगा, क्लॉकवाइज होगा। तो ये देख सकते हैं हम यहाँ पर, यही सेम टू सेम केस यहाँ पर है, है कि नहीं। मतलब तुम अलग अलग पॉइंट पर जहाँ पर right hand thumb rule use करोगे तुम्हें अलग अलग जो है वो फ्लो देखने को मिलेगा, है कि नहीं। ये सर्कुलर लूप है और एक थ्री डी सर्कुलर लूप है। तो जब हम ऊपर की बात कर रहे हैं तो फील्ड लाइंस कैसी है, ऐसी अंदर से बाहर, अंदर से बाहर, अंदर से बाहर, अंदर से बाहर, है कि नहीं। अरे क्या बात है, ग्रेट, अमेजिंग। नहीं समझ में आया तो यार मैंने इसको डिटेल लेक्चर में करवा रखा है, तुम वहां पर देख सकते हो या फिर इसी चीज़ को रिवाइंड करके देख सकते हो।
ओके, सो अभी यहाँ से आगे जो क्लिप तुम देख रहे होगे यार वो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड थी, ठीक है। भाई आपने ऐसा क्यों किया, आपने स्टार्टिंग का जो पोर्शन है वो रिकॉर्ड किया, री रिकॉर्ड किया, नया लेक्चर बनाया, और जो यहाँ से आगे का पोर्शन है वो ऑलरेडी अपलोडेड क्लिप क्यों? मैंने कहा यार इसका रीज़न तुम्हें एक से दो दिन के अंदर पता चल रहा होगा, जब तुम्हारी डिमांड पर चैनल पर कुछ बहुत ही तबाही आ रहा होगा, ठीक है। तो आगे की जो क्लिप अभी तुम देखने वाले हो, जो पोर्शन बचा हुआ देखने वाले हो, वो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड था। बस फ़र्क इतना है कि वो पहले अपलोड हो चुका था, अभी उसे री रिकॉर्ड नहीं किया गया, लेकिन उसके अंदर भी जो पूरा कंटेंट है वो आपकी NCERT का है, ठीक है, और एक प्रॉपर कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। तो अगेन आपने जितना पोर्शन अभी तक देखा प्लस अभी जो पोर्शन आप देखोगे, ये मिला के आपका जो पूरा magnetic effects of electric current है ये कंठस्थ हो जाएगा, और इसका कारण भी अगेन आपको एक दो दिन में पता चल ही जाएगा, है कि नहीं। ग्रेट, एंजॉय करो।
देखो भैया यहाँ तक करा दिया, अब बचा है सोलेनॉइड। देख बहुत ही कुछ आसान सी प्यारी सी खूबसूरत सी चीज़ें बची हैं। सोलेनॉइड बचा है, force on current carrying conductor बचा है, लॉरेंट्स फोर्स बचा है, फ्लेमिंग्स, खैर वो कोर्स में नहीं है बट वो इसे बहुत ही सिंपल सी और बहुत ही मजेदार चीज़ है, बताऊंगा मैं तेरे को, सब मजा आएगा पढ़ने में। फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल बचा है और मोटर बची है। मोटर वो पंखे वाली नहीं, एक्चुअली पंखे वाले नहीं, क्योंकि हमारा जो पंखा है वो एसी करंट से चलता है। वो, वो आते थे ना बचपन में, वो मोटर आती थी छोटी छोटी, और अपने स्कूल वाले बोलते थे कि वो साइंस में प्रोजेक्ट बनाओ, और अपन पागल हो जाते थे वो कि मतलब हमने तो मोटर चलाई और उससे पंखा चल गया, तो हम बिल्कुल ऐसे ओवर एक्साइटेड हो जाते थे। फिर बाद में पता चला कि जीवन में और भी बहुत कुछ है ओवर एक्साइटेड होने को, तो फिर काफ़ी दुखी था। बट सोलेनॉइड पे आते हैं। देख सिंपल सी चीज़ है, बिल्कुल इतनी खूबसूरती से बताऊंगा, एक बार देख लेगा जीवन भर तक याद हो जाएगा। सोलेनॉइड मतलब समझ रहा है ये क्या, ये क्या दिख रहा है सोलेनॉइड भाई। इट देख, अब पहले तो मैं बता देता हूं कि अंग्रेजी डेफिनेशन क्या बोलती है। It is a coil containing many circular turns, these wire are wrapped closely in shape of a cylinder. मतलब कुछ भी नहीं, मतलब क्या समझा ये कि मान ले कि ये है एक वायर, एक कॉपर वायर मान ले, कॉपर वायर थोड़ा सुंदर लगता है। मैंने क्या किया, मैंने इसको रोल कर दिया। ऐसा नहीं करता मैं उंगली में, ज़्यादा फील आती है इससे, थोड़ा खून रुकता है, फिर घर वाले डांटते हैं। तो अब जैसे थोड़ा सा <laughs> डिफिकल्ट है इसको रोल करना, तू थोड़ा बेयर कर ले मेरे साथ। बट मान ले कि मैंने इसको ऐसे अच्छे पाँच छः सात आठ दस रोल कर दिए।
आ, ऐसे इसी के अराउंड, मतलब मेरी उंगली के ही अराउंड मैंने रोल कर दिया, तो ये कुछ इस टाइप का बन जाएगा। थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा डायग्राम देखना तो स्क्रीन पे दिख रहा है, बट ये कुछ इस टाइप का बन जाएगा। तो सोलेनॉइड बेसिकली क्या होता है कि जब मैं कॉपर वायर लेता हूँ, स्ट्रेट कॉपर वायर अगर मैं उठा लूँ, तो मैं क्या करूंगा इस कॉपर वायर का, मैं इसको सर्कुलर टर्न दे दूंगा, ठीक है। मैं इसको ऐसे घुमा घुमा के घुमा घुमा के ऐसे लगा दूंगा। जैसे मैंने अभी उंगली के आसपास वायर रोटेट किया ना, जैसे ये भाई साहब ने ये सिलेंडर के आसपास ये रोटेट कर रखा है, वैसे सेम मैं वायर रोटेट कर दूंगा, तो वो बन जाएगा सोलेनॉइड। बस अब हम इस सोलेनॉइड को क्या करते हैं, अभी सोलेनॉइड हमारे लिए क्यों अच्छी बात है, और पहली बात तो ये बार मैग्नेट से अच्छा है बुरा है कैसा है उसका कंपेरिजन मैं डेडिकेटेड बताऊंगा। अभी देख ध्यान से, ये अगर सोलेनॉइड का डायग्राम देखें अगर हम ये वाला, तो हमने क्या किया, सोलेनॉइड जो था, अब जैसे कि ये जो वायर है, मान ले कि ये वायर के दो एंड है, स्पेसिफिकली अब ये ईयरफोन वाला वायर है, बट मान ले कि इसके दो एंड है, तो मैंने क्या किया, इसको ऐसे ऐसे रोल किया, ठीक है। अब देख, ये वाला एक एंड है, ये वाला, और ये वाला जो है, ये जो मेरे लेफ्ट में है, ये दूसरा एंड है, ये जिसको मैं हिला रहा हूँ, और एक ये वाला एंड है। मैंने इन दोनों एंड्स को एक सर्किट बना के एक बैटरी से जोड़ दिया, ठीक है। ये दिख रहा है, इसी सोलेनॉइड के तार को मैं खींच के लाया और इसको मैंने यहाँ पर बैटरी से जोड़ दिया, और यहाँ पर भी मैंने बैटरी से जोड़ दिया। अब क्या होगा कि ये जो सोलेनॉइड है इसमें से करंट पास होगा, और जो करंट पास होगा ना, जैसा हमने देखा था कि इलेक्ट्रिक, जब हम इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं तो एक मैग्नेटिक फील्ड बन जाती है, एक मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस हो जाती है। तो ये बड़ी ही खूबसूरती से यहां पर जब करंट जाएगा जाएगा जाएगा, ये एरो के हिसाब से जब करंट जा रहा है, तो ये सोलेनॉइड जो है एक मैग्नेट की तरह काम करना चालू कर देगा। और वो किस टाइप के मैग्नेट की तरह काम करेगा, एक सिंपल बार मैग्नेट की तरह। बस इतना सा सिस्टम है इसमें, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने सोलेनॉइड बनाया, और सोलेनॉइड बहुत ज्यादा इफेक्टिव भी होता है। पहले समझ लेते हैं सोलेनॉइड एक बार क्विकली कि क्या था। Solenoid is nothing but a copper wire coiled around a soft iron core या सॉफ्ट आयरन रॉड, या कैसा भी बोल सकते हैं इसको, या फिर केवल इतना ही बोल सकते हैं कि a copper wire which is coiled, या it is a coil containing many circular turns, ठीक है। अभी जो सोलेनॉइड है इसको बार मैग्नेट की तरह क्यों बोलते हैं, ठीक है, ये जो सोलेनॉइड है इसको हम बार मैग्नेट के हिसाब से क्यों बोलते हैं, वो इसलिए बोलते हैं क्योंकि सोलेनॉइड की जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का जो रूप प्रदर्शन है ना, यानी कि जिस हिसाब से उसकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एक्ट करती है, वो सेम होता है जैसे कि बार मैग्नेट में एक्ट करती है। मतलब तू सोलेनॉइड को देखेगा ना ध्यान से तो तेरे को पता चलेगा कि इसके अंदर भी सेम वही फंडा फॉलो हो रहा है, ठीक है। जैसे बार मैग्नेट में था, बार मैग्नेट में क्या था कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो नॉर्थ टू साउथ जाएंगी आउटसाइड, ठीक है, और साउथ टू नॉर्थ आएंगी इनसाइड, मतलब इनसाइड द मैग्नेट, ठीक है। सेम इसमें होता है। इसमें क्या होता है कि जो सोलेनॉइड है ना, सोलेनॉइड के बाहर की अगर मैं बात करूं तो यहां से देखेगा तो नॉर्थ से साउथ जा रही है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, और अंदर की बात करूंगा तो ये साउथ से नॉर्थ आ रही है, समझ गया? बस इतना है। तो ये बार मैग्नेट की तरह इसलिए इक्विवेलेंट कैलकुलेट किया जाता है, मतलब बार मैग्नेट की तरह इसलिए माना जाता है। अब देख और क्या क्या सिमिलैरिटीज हैं। जैसे एक बार मैग्नेट के अंदर पोल के ऊपर जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो स्ट्रॉन्गेस्ट होती है, सेम इस सोलेनॉइड के केस में भी पोल के ऊपर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो स्ट्रॉन्गेस्ट है, ये वाले रीजन में और दोनों पोल्स पे। अब मान ले कि मुझे सोलेनॉइड को मैं बेटर क्यों मानता हूं, मतलब बार मैग्नेट अगर था हमारे पास में तो हमने सोलेनॉइड का यूज क्यों किया? वो सिर्फ इसलिए किया क्योंकि बार मैग्नेट हमारे हाथ में नहीं है। बार मैग्नेट नेचुरली बनी हुई है, उसको हम ज्यादा जुगाड़ करके चेंज नहीं कर सकते। बट सोलेनॉइड के केस में भाई इतनी खूबसूरत चीज है, मैं इसमें सब कुछ चेंज कर सकता हूं। कैसे? देख, अब पहली बात तो मैं इसको करंट से कंट्रोल कर रहा हूं, ठीक है, एक बैटरी चल रही है तो मैं बैटरी से कंट्रोल कर रहा हूं, करंट से कंट्रोल कर रहा हूं इसको। तो अब क्या होगा, पहली बात तो मैं अपने हिसाब से इसको मैग्नेट बना सकता हूं और अपने हिसाब से मैग्नेट बनाना बंद कर सकता हूं। वो कैसे? मान ले कि मैंने बैटरी को ही बंद कर दिया या जो स्विच है इसको बंद कर दिया, मतलब करंट का फ्लो ही खत्म कर दिया, तो मैग्नेट रहेगा क्या ये? फिर कुछ भी नहीं रहेगा, फिर सिंपल कॉपर वायर बना रहेगा, उसकी कोई औकात नहीं रहेगी। बट जैसे ही मैंने बैटरी जो है या स्विच जो है उसको चालू कर दिया, खटका जैसे ही मैंने चालू कर दिया, जैसे ही करंट पास होने लगा, तो वैसे ही जो है वो सोलेनॉइड जो था, जो कि सिर्फ एक कॉपर वायर था, उसका पूरा अस्तित्व ही बदल गया। अब से वो मैग्नेट बन गया। ऐसे नहीं होता कि सुबह सुबह हम घर के अंदर तो घर वाले रहते हैं, घर के अंदर तो जैसे रहते हैं वैसे रहते हैं, बट जैसे हम घर से बाहर निकलते हैं, स्कूल पहुंच जाते हैं, तो हम बिल्कुल अलग ही पर्सनैलिटी बन जाते हैं। सेम वैसे ही होता है, जैसे हम इसमें थोड़ी सी चेत भवानी चेत कर देते हैं, <laughs> इसका मतलब थोड़ा सा इसको हम इसकी जो बत्ती है वो चालू कर देते हैं। बत्ती चालू करने का मतलब खटका चालू करना, और खटका चालू करने का मतलब स्विच ऑन करना। करंट पास जैसे चालू करते हैं वैसे सोलेनॉइड जो है या जो कॉपर वायर था सिंपल, अब वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करने लग गया। तो बार मैग्नेटिक इसमें ये कंट्रोल में नहीं रहता मेरे पास में, यहां पर मैं कंट्रोल कर सकता हूं, ठीक है, मैं कंट्रोल कर सकता हूं, control whether it is a magnet और नॉट. दूसरी चीज, मैं इस बार मैग्नेट की जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है उनको स्ट्रांग वीक नहीं कर सकता। जो एक चुंबक है ना तेरे पास में, उस वो चुंबक उतनी स्ट्रांग रहेगी, तो अपने से इच्छा से या फिर चुंबक को बोले कि भाई थोड़ी और स्ट्रांग हो जा, थोड़ी और जोर से चिपका इसको, तो वो कुछ सुनने नहीं वाली है। बट सोलेनॉइड जो होता है वो बहुत ही खूबसूरत होता है क्योंकि वो हमारी बात सुन लेता है। मैं जैसे ही इसमें करंट की अदला बदली करूंगा ना, जैसे जैसे मैं करंट बढ़ाते जाऊंगा, जैसे जैसे मैं करंट बढ़ाते जाऊंगा, वैसे वैसे ये मैग्नेटिक फील्ड भी जो है वो बढ़ती जाएगी। जितना ज्यादा करंट होगा उतनी स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनेगी और उतनी स्ट्रांग तरीके से मैं चिपका सकता हूं उसके ऊपर कुछ भी। फंडा क्या है सोलेनॉइड को यूज करने का कि हम सोलेनॉइड को कंट्रोल कर सकते हैं, बार मैग्नेट हमारे हाथ में नहीं होता, ठीक है। अब मान ले कि मुझे सोलेनॉइड के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड है उनको बढ़ाना है, अगर मुझे सोलेनॉइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड्स को बढ़ाना है तो मैं क्या क्या कर सकता हूं, क्या क्या ऑप्शन है मेरे पास में इसको चेंज करने के। पहली बात तो मैं जो करंट है उसको ऑल्टर कर सकता हूं, करंट बढ़ाने पे मैग्नेटिक फील्ड बढ़ जाएगी। दूसरा, मैं सोलेनॉइड की सोलेनॉइड की लेंथ बढ़ा सकता हूं, ठीक है। मान ले कि ये जो लेंथ थी जो मैंने पहले इतनी लेंथ ली थी, अब अगर मैं उसको इतनी लेंथ लूंगा तो जितना ज्यादा एरिया होगा उतनी ज्यादा, मतलब जितना ज्यादा जो हमारे पास में सोलेनॉइड की लेंथ होगी उतनी ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइन जनरेट होगी और उतनी पावरफुल मैग्नेट हो जाएगी। तीसरी चीज, अगर मैं सोलेनॉइड की जो कॉइल्स है या जो अगर और स्पेसिफिकली बताऊं तो नंबर, नंबर ऑफ टर्न्स जो हैं, ठीक है, नंबर ऑफ टर्न्स यानी कि ये जो टर्न्स दिख रहे हैं ना, जैसे मान ले कि एक ये सोलेनॉइड है, ठीक है, सेम लेंथ का सोलेनॉइड है, ठीक है, मान ले कि इसकी भी लेंथ एल है और एक सोलेनॉइड में ये वाला लेता हूं, ठीक है, इसकी भी लेंथ एल मानूंगा मैं, पर ये जो सोलेनॉइड है ये कुछ ऐसा दिखेगा। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है? ये वाला जो है इसमें कॉइल ज्यादा है, ध्यान से देखेगा तो इसमें मैंने ज्यादा बार कॉइल किया है, तो मैं जितनी ज्यादा बार कॉइल करूंगा, जितनी ज्यादा बार मैं कॉइल करूंगा उतना ज्यादा मेरे पास में मैग्नेटिक फील्ड आएगी। तो ये हो गया हमारा तीसरा नंबर ऑफ टर्न्स, ठीक है। अब आता है अगले टॉपिक पे कि force on a current carrying conductor क्या है। बहुत ही आसान सी चीज है, कोई दिमाग नहीं लगाना, पहले हम अंग्रेजी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। A current carrying conductor produces a magnetic field around it that is behaves like a magnet and exerts a force when a magnet is placed in its magnetic field. मतलब क्या हुआ इसका? मतलब ये हुआ कि मान ले मेरे पास में एक सोलेनॉइड था, ठीक है, अभी हमने क्या देखा कि सोलेनॉइड को मैग्नेट बना सकते हैं, तो मान ले अगर मैंने सोलेनॉइड को मैग्नेट बना दिया, ठीक है, ये जो सोलेनॉइड है ये मैग्नेट हो गया, तो अगर मैं इसके पास में एक एक्चुअल मैग्नेट लेके आऊंगा, मान ले कि ये जो ये निंजा हथौड़ी वाला मैग्नेट है जिसको हम हॉट शू मैग्नेट बोलते हैं, ये ले आया या कोई सी बार मैग्नेट भी लेके आ गया, तो क्या ये सोलेनॉइड तब भी मैग्नेट की तरह काम करेगा? मतलब कि एक सोलेनॉइड के पास में अगर मैं चुंबक लेता हूं, असली चुंबक ले आता हूं, असली मैग्नेट ले आता हूं, तो क्या वो चिपकेंगे, रिपेल करेंगे, ये सारी एक्टिविटीज होंगी? वो है ये। तो क्या आंसर है इसका कि हाँ भैया होंगी। क्यों होंगी? क्योंकि भाई ये मैग्नेट बना दिया है मैंने, मतलब कि यही तो प्रूफ है इसका मैग्नेट होने का। अब मैं मान ले कि मैंने सोलेनॉइड के अंदर करंट पास कर दिया, मैं चेक कैसे करूंगा कि मैग्नेट की तरह काम कर रही है नहीं कर रही है? मैं एक असली मैग्नेट उठा के लाऊंगा, उसके पास रखूंगा, अगर वो चिपक चिपक रहे हैं या फिर रिपेल कर रहे हैं तभी तो मुझे पता चलेगा कि ये जो सोलेनॉइड था जो कि सिंपल वायर था अभी मैग्नेट बन चुका है। तो यही होता है force on a current carrying conductor कि जब मैं इस करंट कैरिंग कंडक्टर, किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर या for this sense we take solenoid, अगर मैं एक मैग्नेट लेके आता हूं इसके पास में तो ये कैसा फोर्स इस पे लगेगा, ठीक है। A current carrying conductor produces a magnetic field around it, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड अराउंड इट। इसने अपने, ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, इसने एक मैग्नेटिक फील्ड अपने अराउंड क्रिएट की, ये एक मैग्नेटिक फील्ड इसने अपने अराउंड क्रिएट क्रिएट की, that is behaves like a magnet, behaves like a magnet and exerts a force when a magnet is placed in its magnetic field. दो मैग्नेट को मैं पास में ले आया तो एक फोर्स तो क्रिएट होगा, तो अब वो कैसा है वो यहां पर डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो अगर ये फिगर देखें तो यहां पर फिगर पे क्या है कि ये जो मैग्नेट है, ये एक मैग्नेट है, ये एक्चुअली सॉरी ये एक मैग्नेट है, ये जो हॉट शू मैग्नेट है लाल कलर की, ये वाली, और ये जो लटका हुआ है ना, ये एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, ठीक है। ये यहाँ से मस्त ऐसे बैटरी से लगा हुआ है, तो ये करंट कैरिंग कंडक्टर है और मैग्नेट का करंट से कोई लेना देना नहीं है। तो मैंने जब इस करंट कैरिंग कंडक्टर के पास में मैग्नेट लेके आया तो क्या क्या चीजें हुई, क्या क्या इसमें परिवर्तन आ रहे हैं, वो डिस्कस करेंगे। तो देख, ये हो गए हमारे पास में मैग्नेट्स, ठीक है। आ, इसको मैं नॉर्थ साउथ ले लेता हूं। अब मान ले कि ये हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर है, ये वाला, और ये एक एक्चुअल मैग्नेट है, ए एम एक्चुअल मैग्नेट है, ठीक है। अगर करंट कैरिंग कंडक्टर में जो करंट है वो इस हिसाब से जा रहा है कि नॉर्थ ये वाली साइड हो गई, साउथ ये वाली साइड हो गई, और अगर जो एक्चुअल मैग्नेट है उसकी नॉर्थ ये वाली साइड है, साउथ ये वाली साइड है, तो मैं अगर इन दोनों को पास में लाऊंगा तो ये क्या होंगे, ये अट्रैक्ट हो जाएंगे। अब देखिए जो फोर्स होता है ना हमारा, force on a current carrying conductor, ये डिपेंड करता है तीन चीजों पे। पहली होती है हमारी करंट, कि कितना करंट मैं पास कर रहा हूं। दूसरा होता है मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, और तीसरा होता है लेंथ, लेंथ ऑफ कंडक्टर, ठीक है। तो जब मैंने इसको देखा कि भाई जो फोर्स है वो तीन चीजों पर डिपेंड कर रहा है, four, F is directly proportional to I, F is directly proportional to B, F is directly proportional to L, तो मैं इससे कॉमन सॉल्यूशन पे निकला जो कि था F is directly proportional to B I L. और जब साइंटिस्ट लोगों ने इसको इक्वेट किया तो उनको पता चला कि यहां पर जो कांस्टेंट है, जब मैं प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाऊंगा तो यहां पर कांस्टेंट आ जाएगा के, के बी आई एल। और साइंटिस्ट लोगों ने जब पता लगाया तो उनको पता चला कि ये जो के है, ये के की वैल्यू होती है वन। तो एसेंशियली जो हमारे पास में फॉर्मूला आ गया वो आ गया F is equals to B I L, oh sorry, F is equals to B I L, ठीक है। अब यही जो F is equals to B I L मैंने बताया, ये एसेंशियली इसको हम एक टर्म और जो होता है हमारे पास में लॉरेंट्स फोर्स, लॉरेंट्स फोर्स को भी यही फोर्स बोलते हैं जो कि force on a current carrying conductor होता है। ऑल्दो ये कोर्स में नहीं है, बट अगर मैं क्विकली बताऊं तो यही जो हमने सिस्टम देखा, F is directly proportional to B, F is directly proportional to I, F is directly proportional to L, ये जो फॉर्मूला है जो ये F is equals to B I L बना, यही जो होता है ये वाला फोर्स, यही होता है लॉरेंट्स फोर्स, ठीक है। अब ये जैसे जैसे मान ले कि मैंने जो मैग्नेटिक फील्ड है, यानी कि ये वाली जो मैग्नेट है इसकी मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा दिया, ठीक है, इसको मैंने इंक्रीज कर दिया, या फिर अगर मैंने इस, इसकी जो ये जो हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर है इसकी लेंथ को बढ़ा दिया, ठीक है, या फिर मैंने जो जो करंट दे रहा था इस करंट को बढ़ा दिया, इन तीनों में से जब मैं कोई भी चीज बढ़ाऊंगा तो जो फोर्स है या जो लॉरेंट्स फोर्स है वो बढ़ता जाएगा, ठीक है। मैंने बी बढ़ाया तो भी एफ बढ़ेगा, आई बढ़ाया तो भी एफ बढ़ाएगा, और एल बढ़ाया तो भी एफ बढ़ेगा। यही होता है हमारे पास में लॉरेंट्स फोर्स बेसिकली। अब हम आते हैं सबसे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज पे जो कि बहुत इंटरेस्टिंग भी होती है देखने को और साथ में थोड़ी सी ट्रिकी भी होती है, क्योंकि ये है हमारे पास में फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल, ठीक है। करना क्या है, करना बस ये है कि ये जो हमारे पास में F is equals to B I L आया था ना, F is equals to B I L आया था ना, इसमें हमको सबकी डायरेक्शन चेक करनी है। अब डायरेक्शन, हाँ देख सीधी सी बात है, डायरेक्शन हम लेंथ के डायरेक्शन तो चेक नहीं कर सकते, तो हमको एफ बी और आई, यानी कि जो लॉरेंट्स फोर्स है या फिर जो फोर्स ऑन, हम लॉरेंट्स फोर्स नहीं बोलेंगे, हम इसको बोलेंगे force on current carrying conductor. तो ये जो force on current carrying conductor है, ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये, और ये जो आई है यानी कि जो करंट है ये, इन तीनों चीजों का जो डायरेक्शन है वो हम चेक करेंगे फ्लेमिंग्स के लेफ्ट हैंड रूल से, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, हम लेफ्ट हैंड उठाते हैं, ठीक है। पहली बात तो ये ध्यान रखना कि भाई इसमें हमको लेफ्ट हैंड लेना है, बहुत सारे लोग राइट हैंड ले लेते हैं और उल्टा सीधा करके आ जाते हैं। लेफ्ट हैंड उठाया मैंने, लेफ्ट हैंड को मैंने क्या रखा, इसको ऐसे बंदूक जैसा बना लिया, ऐसी बंदूक जो चलती नहीं है, और ये जो उंगली थी मिडिल फिंगर, इसको मैंने ऐसा कर दिया। तो बेसिकली हमने इन तीनों को अलग अलग डायरेक्शन में कर दिया। अब तू समझेगा तो बस ये मत भूल, तू मतलब कैसे समझेगा इसको, याद कैसे रहेगा तुझे, बेसिकली स्टार्ट कैसे करना है तुझे, तूने तूने बंदूक बनाई इस टाइप से, गन बनाई, और फिर ये जो मिडिल फिंगर है इसको उठा लिया बाहर, तीनों को अलग अलग डायरेक्शन में रखना है। तो ये तीनों जो परस्पर यानी कि रिस्पेक्टिव अपने अपने हिसाब से 90 90 डिग्री पे है, ये 90 डिग्री पे है, ये 90 डिग्री पे है, और ये इससे 90 डिग्री पे है, तीनों आपस में 90 डिग्री पे हैं, ठीक है। अब ये जो थंब है हमारा, ठीक है, ये थंब हो जाएगा हमारा फोर्स, ये हो जाएगी हमारी फील्ड, और ये हो जाएगा हमारा करंट, ठीक है। अब इसको याद कैसे रखेंगे, ये जो थंब है हमारा इसको हम याद कर लेंगे एफ से, इसको हम याद कर लेंगे बी से, यानी कि हमारी जो उंगली है ये हो जाएगी बी और ये हो जाएगा आई। तो इसको सिंपल याद करने का तरीका है एफ बी आई, ठीक है, जैसे सी बी आई होता है वैसे ही एफ बी आई हो जाएगा। या फिर अगर वो याद नहीं होता तुमको तो उसमें तू ये काम और भी कर सकता है कि एफ जो है हमारा उसको मान सकता है father, M for mother, M कहां से आया, एम ये मैग्नेटिक फील्ड की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे लिखा नहीं है, और करंट यानी कि आई चाइल्ड, ठीक है, फादर मदर चाइल्ड, ठीक है, ये हमारा फैमिली ट्री हो गया। तो ऐसे हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे। अब करेंगे क्या हम कि ये जो फोर्स है ये हमारे पास में मैग्नेटिक फील्ड है, ये करंट है। तो मान ले कि मेरे पास में कोई सी भी दो चीजों का डायरेक्शन दिया हुआ है तो मैं उसे तीसरी चीज का डायरेक्शन निकाल सकता हूं। मान ले कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो लेफ्ट के डायरेक्शन में, करंट जो है वो ऊपर के डायरेक्शन में, तो फोर्स किधर की तरफ लगेगा, मेरी तरफ लगेगा, ठीक है। यही होता है फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल, बस इतना सा है ये, बहुत ही खूबसूरत सा। अब देख, अब आते हैं एक बहुत ही खूबसूरत सी चीज पे जिसने हमारा जीवन बहुत ही आसान कर रखा है, वो है इलेक्ट्रिक मोटर, ठीक है। मोटर एक ऐसी चीज़ है जो कि हमने बचपन में बहुत यूज़ की, वो छोटी छोटी आते थे, हम उसको स्कूल वाले बोलते थे कि इसको लेके आओ, इसके अंदर कुछ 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 करो और फिर उससे पंखा बनाओ, तो हम बड़े खुश हो जाते थे छोटे बच्चे ऐसे कि यार क्या हमने तो पंखा बना दिया। बट फिर बाद में पता चला कि वैसे ज़िंदगी में और भी चीज़ें खुश होने को। अब देख, है तो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड चीज़, बट हम बहुत ही प्यार से इसको समझते हैं, ठीक है। डेफिनेशन मतलब ये प्रिंसिपल, बेसिकली प्रिंसिपल क्या होता है, प्रिंसिपल एक ऐसी चीज होती है कि किस फंडे पे काम कर रहा है। प्रिंसिपल का मतलब बेसिकली जिनको समझ में नहीं आता, ये स्कूल वाला प्रिंसिपल नहीं है, ये होता है फंडा, किस फंडे पे काम कर रहा है।
The principle of the electric motor is based on the fact that a current carrying conductor produces a magnetic field around it. A current carrying conductor placed perpendicular to magnetic field experiences a force. यानी कि अभी जो हमने पढ़ा था, force experienced by current carrying conductor placed in magnetic field, ये जो चीज है ये सिर्फ उसी पे डिपेंड करती है और ये उसी के हिसाब से चलती है, ठीक है। तो अब हम ये जो इलेक्ट्रिक मोटर्स को बनाएंगे कैसे और फिर ये काम कैसे करेगी, मैं समझाने की बहुत अच्छे से कोशिश करूंगा। एक बार एक किताब भी हमारे पास में, इसको घुमा के देखेंगे। देख, पहले तो हमको क्या करना है, हमको मैग्नेटिक दो मैग्नेट्स लेनी है, ठीक है। एक अब जैसे, अब ये मत बोलना कि तुमने तो मैग्नेट तोड़ दी बीच में से, नहीं। अब तो इसे समझ रहा है कि मान ले कि फॉर एग्जांपल ये नॉर्थ है, ये वाला साउथ है, तो ऐसा मत समझना कि ये केवल नॉर्थ है ये केवल साउथ है, ठीक है। एक ऑल्दो एक कंफ्यूजन यहाँ पर कोई जरूरत नहीं थी बताने के बाद, फिर भी बता रहा हूँ क्योंकि कंफ्यूज हो सकते हो, ठीक है। हमने क्या किया, ये है एक्चुअली पूरी की पूरी मैग्नेट, ठीक है। <laughs> ये एक्चुअली पूरी की पूरी मैग्नेट है, हाँ इधर साउथ पोल है इसका, बट हमने इसका केवल ये डायग्राम में केवल इतना ड्रॉ किया है, ठीक है, है वो पूरी मैग्नेट। तो हम मैग्नेट को ऐसे रखेंगे कि एक साइड में नॉर्थ पोल फेसिंग होगा, एक साइड में साउथ पोल फेसिंग होगा और बीच में हमारा सर्किट होगा। वो सर्किट जो है वो एक्चुअली घूमेगा और हमारे लिए मोटर बनाएगा, ठीक है। कैसे होगा वो काम मैं बताता हूं। देख, आ, <clears throat> अगर मैं इसका कंस्ट्रक्शन समझाऊं, अगर मैं पहले यहां पे समझा दूं कि क्या क्या चीजें यूज की, तो पहली बात तो देख, करंट लगाना है हमको, तो करंट यूज किया है, ठीक है। अब ये मैग्नेटिक फील्ड होगी इनके बीच में, ये जो दो मैग्नेट्स हैं इनके बीच में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी एक, और उसके बीच में अगर हम एक करंट कैरिंग कंडक्टर रख दें, ये अगर मैंने तार रख दिया बीच के अंदर, तो ये फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। अब रखने को तो मैं एक तार भी रख सकता था, बट उससे कुछ मतलब होने वाला नहीं है, वो क्यों नहीं होने वाला मैं बताता हूं आगे चल के, बट इसलिए हमने इसको ऐसे रेक्टेंगल के फॉर्म में रख दिया, ठीक है। तो ये रेक्टेंगल जो बना है, ये वाला जो रेक्टेंगल है, ये ए बी सी डी वाला, इसके ऊपर कुछ फोर्स आएगा। अब जैसे जैसे फोर्स आएगा तो ये जो है A B C D rectangle, ये कुछ, ये अगर ऐसा था तो ये ऐसे घूमने लग जाएगा, और जैसे जैसे ऐसे घूमेगा गोल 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 गोल, तो मेरे पास में जो इससे कनेक्टेड एक्सेल है ये ये घूमेगा। और ये एक्सेल क्या है, ये वही एक्सेल है जो हमको मोटर के बाहर मिलता है। जो मोटर होती है हमारी कुछ ऐसी, इसके बाहर जो एक डंडी होती है ना छोटी सी, जिसके हम, हम जिसके ऊपर हम एक पंखा लगा देते हैं, आ, थोड़ा सुंदर सा लगाते हैं, वैसे मेरी सुंदर तो, तो इतनी नहीं है, बट वो पंखा लगाता तो ये एक्सेल जो है वो बेसिकली वही चीज़ है। तो क्या क्या है हमारे पास में, बैटरी है, की है बंद चालू करने के लिए, हमेशा जिंदगी भर चालू नहीं रखने हमको मोटर। स्प्लिट रिंग है, ये क्यों है ये बताता हूँ। ब्रशेस हैं, ये भी क्यों है ये बताता हूँ। और ये मैग्नेटिक फील्ड है और एक सर्किट है, बस इतना सा है। अब देख करना क्या है, देख बड़ी ध्यान से सुनना आप, ठीक है। बहुत ही खूबसूरत चीज है, बहुत ही मजेदार चीज है। सबसे पहली चीज तो ये चीज समझ, ठीक है। ये भाई इस फोटो ने मेरी जिंदगी बदल दी यार, ये मिल गया मुझे तो मैं पागल हो गया देख के। जब हम ब्रश को एक रिंग के पास में रख देंगे और मैं रिंग को घुमाऊंगा तो ये ब्रश नहीं घूमने वाला है, ठीक है। अब ये फंडा ध्यान में रख, अभी कहां काम आएगा बताता हूं मैं। देख हमने क्या किया था, ये बैटरी से हमने तार लगाए, ये तार को हमने यहां जोड़ा इस ब्रश से। ये जो पार्ट दिख रहा है काला काला, एक सेकेंड, ये जो काला काला पार्ट दिख रहा है ये दोनों साइड में, ये ब्रश है, ब्रश इस टाइप के, ठीक है। एक्चुअली ये क्या है, ये कार्बन ब्रश है, कार्बन ब्रश है, या to be specific on the material एक ग्रेफाइट ब्रश है, कार्बन का ही एक फॉर्म होता है ग्रेफाइट, तो ये जो है ग्रेफाइट ब्रश है, ठीक है, दोनों साइड में। बीच में हमारे पास में एक स्प्लिट रिंग है। अब देख क्या होने वाला है यहां पर, मैं तेरे को बताता हूं फंडा कैसे काम करेगा। ये दो तीन चीजें बड़ी ध्यान से सुनना। ये साउथ पोल था, ये नॉर्थ पोल था, बीच में हमने रख दिया ये मैग्नेटिक, सॉरी एक कॉइल रख दिया। जो मैग्नेटिक फील्ड है ध्यान से देख, वो ऐसे है, नॉर्थ टू साउथ जाएगी, ठीक है, ये यहां से यहां जा रही है, ठीक है, समझ में आ रहा है, यहां से यहां जा रही है। तो अगर मैं फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल लगाऊं, ध्यान से देख, नॉर्थ टू साउथ इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, तो एफ बी आई, ठीक है, बी यानी कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कौन सी है, ये वाली है, ठीक है, ये दिख रहा है, ये डायरेक्शन है मैग्नेटिक फील्ड की। दूसरी करंट की डायरेक्शन, करंट की डायरेक्शन देख, यहां से करंट जा रहा है, यहां से जाया, यहां से गया, यहां से गया, यहां से गया, ये रही डायरेक्शन ऑफ करंट, ये दिख रहा है ये एरो, ये वाला, ये हो गया डायरेक्शन ऑफ करंट, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ करंट कैसी है आ, हमारे पास में देख एफ बी आई यानी कि मैग्नेटिक फील्ड के हिसाब से बी हो गया, करंट डायरेक्शन कैसी है, अंदर की तरफ जा रही है, ठीक है, ये देख ये ऐसी जा रही है, ऐसी जा रही है, तो सही सेट हो गया। तो इस हिसाब से फोर्स की डायरेक्शन क्या निकलेगी, ऊपर की तरफ, ठीक है। तो यानी कि ये जो रेक्टेंगल था इसके ऊपर मैं देखूं तो इसके ऊपर जो फोर्स है, अगर इस डायरेक्शन में जो फोर्स है वो ऊपर की तरफ लग रहा है, ठीक है, इस डायरेक्शन में जो फोर्स है, देख डायरेक्शन वाइज देख, ये जो लेफ्ट वाला पार्ट है इसके ऊपर जो फोर्स है ऊपर की तरफ लग रहा है, और अगर मैं ये राइट साइड का देखूं तो राइट साइड इसका ऑपोजिट हो गया, ठीक है। तो देख मैग्नेटिक फील्ड तो ऐसी ही है, जो करंट है, जो करंट की डायरेक्शन है वो ऐसी नहीं है, वो इस साइड है, मेरी तरफ है। तो देख मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन वही है, ऐसी की ऐसी, बट ये जो पहले हमारे पास में जो क्या बोलते हैं इसको, करंट था जो पहले बाहर की तरफ जा रहा था, अब वो ऐसे मेरी तरफ अंदर की तरफ घुस रहा है, तो इस हिसाब से फोर्स की डायरेक्शन क्या हुई, नीचे की तरफ हो गई, ठीक है। ये हमारा था मैग्नेटिक फील्ड बी, ये हमारा है करंट आई, तो ये एफ क्या हो जाएगा, नीचे की तरफ हो जाएगा। तो ये यानी कि माने कि ये जो राइट साइड वाला पोर्शन है नीचे की तरफ जाएगा। अब देख ध्यान से समझ क्या हुआ, ये मान ले कि ये वो रेक्टेंगल है जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो जब ये वाली साइड ऊपर की तरफ जाएगी और ये वाली साइड नीचे की तरफ आएगी तो ध्यान से देख ये ऐसा होगा, रोटेट होना चालू हो गया, आ रहा है मजा आ रहा है, देख करंट के थ्रू इसको रोटेट करना चालू कर दिया हमने, ठीक है। अब देख जब ये आधा रोटेट हो गया और जब ये आधा रोटेट हो गया हल्का सा, तो अब अगर तू देखेगा तो यहां पर जो फोर्स की डायरेक्शन लगेगी वो वापस से इस साइड लगने लग जाएगी, ठीक है। समझ इस बात को, ये देख करंट की डायरेक्शन कैसी है, करंट की डायरेक्शन कैसी, बाहर की तरफ है, ठीक है, एफ बी आई, आई जो है बाहर की तरफ है, ये इधर की तरफ है, और जो फोर्स है वो ऊपर की तरफ है, ठीक है। सेम इस साइड फोर्स जो है वो नीचे की तरफ जाएगा, ठीक है। तो अब अगर फोर्स इस पे ऊपर की तरफ लग रहा है तो जब ये ऐसा, जब ऐसा था, अभी फोर्स इसके ऊपर ऊपर की तरफ लग रहा है, जब ये रोटेट हुआ और यहां गया तो भी इस पार्ट के ऊपर फोर्स तो ऊपर की तरफ लग रहा है और इसके ऊपर नीचे की तरफ लग रहा है, तो ये फिर से ऐसे हो जाएंगे, ठीक है। अब मैं इस वाले पोर्शन के ऊपर ऊपर की तरफ फोर्स लगा रहा हूं और इसके ऊपर नीचे की तरफ फोर्स लगा रहा हूं, ठीक है। तो मैंने जब इनको फोर्स लगाया तो ये वापस ऐसे हो गए।
और जब ये ऐसे रोटेट हुए तो वापस इसके ऊपर फोर्स के ऊपर की तरफ लगेगा तो फिर ऐसा हो गया, ये फिर ऐसा हो गया, ये तो ऐसा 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 होता रहेगा, तो फिर तो मोटर का काम ही क्या रहा हमारे जीवन के अंदर। तो ऐसे केस में हमको क्या चाहिए कि भैया ये जो डायरेक्शन ऑफ फोर्स है ये चेंज हो जाए। अब फोर्स की डायरेक्शन दो तरीके से चेंज हो सकती है, ठीक है, या तो हम मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बदल दें या फिर हम करंट की डायरेक्शन बदल दें। पर देख three, uh, Fleming left hand rule के हिसाब से भाई फोर्स की डायरेक्शन दो तरह से चेंज हो सकते हैं, या तो हम बी चेंज कर दें या फिर हम आई चेंज कर दें। अब बी को चेंज तो कर सकते थे, ऐसा देखा जाए तो मैग्नेटिक को फील्ड को चेंज कर सकते थे, बट वो बहुत तकलीफ वाला काम है। मतलब तो सोच मोटर के अंदर तो बार बार यहां से निकाल के यहां रखनी है, यहां से निकाल के यहां रखनी है, तो ये तो हमारे दिमाग में खराब हो जाएगा, ये ऐसा नहीं करना। तो हमको क्या चेंज करना है, हमको अब करंट चेंज करना है। करंट कैसे चेंज करेंगे आप ध्यान से देख, ये बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है। अभी मान ले कि अगर मैं इसको ऐसे रोटेट कर दूं और ये इस साइड जा रहा है, और अगर जब ये ऐसे पहुंचा, मतलब ये हाफ क्रॉस होने के बाद हल्का सा ऐसे हुआ, तो फोर्स ऊपर की तरफ लगने की बजाय अगर नीचे की तरफ लग जाए इस साइड पे, और इस साइड पे फोर्स ऊपर की तरफ लग जाए तो फिर से ऐसा हो जाएगा। अब फिर से जब इस पे फोर्स नीचे की तरफ लगे, यहां पे ऊपर की तरफ लगे, तो ऐसा हो जाएगा। यानी कि हमको क्या चाहिए, हमको ये चाहिए कि भाई एक पर्टिकुलर तार पे, यानी कि रेक्टेंगल की एक साइड पे जो फोर्स है वो हर आधे इंटरवल के बाद में बदल जाए, ठीक है। कैसे ऐसा हुआ, जब मान ले कि ये पूरी तरह से एक बार ऐसा रोटेट हुआ, तो मैं क्या चाहता हूं कि जहां पर इस, इस वाली लाइन के ऊपर फोर्स ऊपर लग रहा था, इधर आने के बाद इस वाली लाइन के ऊपर फोर्स नीचे की तरफ लगना लग जाए। यही चाहता हूं मैं अपने जीवन से, ताकि जब ये ऊपर आ रहा था तो ऊपर फोर्स लगे, अब जैसे ही पलटी खाया हल्का सा तो ये नीचे की तरफ आ जाए, फिर से जब ये पलटी खाया तो ये ऊपर की तरफ आ जाए। तो हमको ये चेंज करने के लिए करंट की डायरेक्शन चेंज करनी पड़ेगी, ठीक है, आई की डायरेक्शन चेंज करनी पड़ेगी। वो कैसे करेंगे वो देख, उसके ऊपर, उसके ऊपर ये मैंने ब्रश व्रश वाला बना रखा है। ये जो होते हैं ना कार्बन ब्रश होते हैं, ठीक है, कार्बन ब्रश या graphite brush, to be specific graphite brush की खासियत ये होती है कि हमको इससे जो रिंग है, जो स्प्लिट रिंग है, इसको कनेक्ट करके नहीं रखना पड़ता। मान ले, जैसे कि मान ले अगर मैं इसका जो करंट है उसके डायरेक्शन बिना स्प्लिट रिंग के चेंज करता तो ये तार आपस में उलझ नहीं जाते हैं। देख सोच, अगर ये मोटर रोटेट हो रही है, अगर मेरे हाथ से मोटर लगी हुई है तो ये रोटेट हुई, पहले ऐसा था, अब मोटर रोटेट हो रही है, ठीक है, ये जो रेक्टेंगल वाला पोर्शन था ये पलट रहा है, तो मेरे वायर्स भी ऐसे पलटेंगे और एक दो राउंड के बाद में ये उलझ जाएंगे आपस में। इसलिए हमने स्प्लिट रिंग्स का यूज किया। स्प्लिट रिंग्स का यूज करने से हमारे पास में क्या फायदा हुआ कि ये जो स्प्लिट रिंग्स रोटेट होती है ना, ये वायर के साथ साथ रोटेट हो रही है, ठीक है। तो ये जो वायर था इसके साथ साथ स्प्लिट रिंग रोटेट हो रही है। ये वाली जो ध्यान से अगर तो देखेगा, ये जो स्प्लिट रिंग है ना, तो जैसे ये वाला जो वायर है, ये वाला पर्टिकुलर वायर ऐसे रोटेट होगा तो ये स्प्लिट रिंग भी इसके साथ साथ रोटेट हो रही है और ये वाली स्प्लिट रिंग भी इसके साथ साथ रोटेट हो रही है। तो अब तू सोचेगा कि कांटेक्ट तो छूट जाएगा ये ये जो हमारा तार है इससे। तो यही खासियत होती है ग्रेफाइट ब्रश की कि हमको इसमें, अब ध्यान से देख, अब ये वाला फिगर की अगर मैं बात करूं, अगर तू उसको ध्यान से देखेगा, अगर मैं इस रिंग को घुमाऊंगा तो क्या इसका कॉन्टेक्ट ब्रश से छूट जाएगा, ये क्या ये ब्रश घूमने लग जाएगा?
नहीं घूमने लगेगा। तू सोच, प्रैक्टिकली सोच, अगर मैं इस रिंग को घुमाते जाऊंगा गोल गोल ऐसे मैं यहीं कहीं घुमा रहा हूं, तो ये ब्रश तो है, ब्रश तो नहीं घूमेगा, ब्रश तो वहीं का वहीं रहेगा, प्लस कॉन्टैक्ट भी मेंटेन रहेगा। तो यही फंडा हमने यहां पे यूज किया है करंट को ऐसा रखने के लिए, समझ में आया? ये ग्रेफाइट जो वायर था हमारे पास में, इसको हमने यहां पर इसलिए यूज किया ताकि जब ये रोटेट करे तो ये तार नहीं घूमे इसके साथ में, केवल यही स्प्लिट रिंग घूमे। और जब स्प्लिट रिंग घूम के इस साइड आएगी तो ये जो राइट वाली स्प्लिट रिंग पहले थी अब वो लेफ्ट साइड आ गई। अब ये राइट वाली स्प्लिट रिंग जब लेफ्ट साइड में आएगी तो ये जो करंट जा रहा था, जो हमारे पास में राइट वाले वायर में जा रहा था, अब उसकी डायरेक्शन में पलटी खा जाएगी, क्योंकि ये जो वायर है इसका करंट यहां पर जा रहा था, पहले ये लेफ्ट वाली वायर में ऐसा जा रहा था, अब जब ये पलटी खा के रिंग इस साइड आएगी तो ये राइट वाली वायर में ऐसा जाएगा, ठीक है। इसी फिगर को उल्टा समझ के देख, तो जब ऐसा होगा तो हमारी करंट की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। अब जब ये पलटी खा लेगा पूरी तरह से तो हमारी जो डायरेक्शन है वो चेंज हो जाएगी, क्योंकि हाफ इंटरवल के बाद में जो स्प्लिट रिंग लगी हुई थी, यहां पर की साइड जो स्प्लिट रिंग लगी हुई थी वो भी पलटी खा गई। तो अब ये रोटेट हो जाएगा, और रोटेट होने के बाद में जब फोर्स की डायरेक्शन चेंज होगी तो जब यहां पर फोर्स ऊपर जा रहा था, यहां तक आते आते फोर्स ऐसा हुआ, इधर से फोर्स फिर नीचे गया, ठीक है, हाफ रोटेशन हुआ, फिर इधर हाफ रोटेशन हुआ, वापस से फोर्स ऊपर की तरफ लगा, ये ऐसा गया, अब फिर से वापस से फोर्स इसके ऊपर नीचे की तरफ, इसके ऊपर ऊपर की तरफ लगा, तो ये ऐसे करते करते घूमना चालू हो जाएगा।
थोड़ा सा अगर कंफ्यूजिंग लग रहा है वो इसलिए लग रहा है क्योंकि तू ये रिलेट नहीं कर पा रहा होगा। इन केस अगर तू ये रिलेट नहीं कर पा रहा है कि स्प्लिट रिंग के साथ में ये कैसे घूम रहा है, तो तू NCERT में जब एक बार रीड करेगा और उसका डायग्राम देख लेगा जो थ्री डी वाला है, उसमें तू आसानी से समझ जाएगा। एक बार मैं फिर से दिखा देता हूं। तो जब देख ये जो स्प्लिट रिंग है जो अंदर की साइड दिख रही है, ये स्प्लिट रिंग जब घूमेगी ना तो ये जो एक्स, एक्स वाले जो पॉइंट पे जस्ट जो एक्स वाला पॉइंट दिख रहा है ना यहाँ पे, ये एक्चुअली ना ब्रश है, ठीक है, ये एक्चुअली ब्रश है, ये वाला पार्ट हल्का सा और हल्का सा ये वाला पार्ट, और ये जो स्प्लिट रिंग है ये इस तार के साथ में घूम रही है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इलेक्ट्रिक मोटर। तो बेसिकली अब इलेक्ट्रिक मोटर की भी मैं अलग-अलग चेंज कर सकता हूं। जैसे कि हम जब बहुत ही गरीब सी बैटरी लगाते थे तो मोटर धीरे-धीरे घूमती थी, पर जब हम महंगी बैटरी लेके आते थे तो मोटर तेज घूमती थी, ठीक है। ये हमारा इलेक्ट्रिक मोटर कंप्लीट हो गया। बहुत ही आसान सी चीज है, बस ये फंडा याद रखना कि जब ये घूमेगा ना, जब ये फोर्स ऊपर की तरफ खींच रहा है इसको और इसको नीचे की तरफ खींच रहा है, जैसे ही पलटी खाया वैसे ही फोर्स यहां पर नीचे की तरफ खींचना चालू हो जाना चाहिए, तब जाके फिर से घूमेगा, ठीक है। इतना सा फंडा है बस। ये है हमारे पास में इलेक्ट्रिक मोटर, और यहां पर हमारे चैप्टर समाप्त हो जाता है।